सो, नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है AlamBhaeti और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे google Pixel 7 और Google Pixel 7 Pro के बारे में। इसके पिछले वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे 5G सेलफोन्स के बारे में बताया था। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर की ओर आपको आई बटन दिख रही होगी जाकर जरूर चेक कीजिए। दोस्तों ये जो सेलफोन है वो ज्यादा कुछ खास नहीं है बस एक ब्रांडिंग नेम के सिवाय। एंड मुझे इसकी डिजाइनिंग भी कुछ ज्यादा कुछ खास नहीं लगी। आप कॉमेंट करके जरूर बताना कि आपको कैसी लगी। और मुझे नहीं लगता कि कोई इसे खरीदना चाहेगा। हाँ लेकिन कुछ कुछ बहुत खास चीज भी है जो आपको जान लेने चाहिए जैसे कि इसके प्रोसेसर और कैमरा क्वालिटी के बारे में। एंड फ्यूचर में आपको google Pixel की ओर से बहुत ज्यादा अलग लेवल का सेलफोन देखने को मिलेगा। लेकिन अभी ये जिस प्राइस रेट में सेल कर रहे हैं I think बहुत ज्यादा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। 23 वॉट का चार्जर और 49,000 एमएएच की बैटरी कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाएगी। मतलब कि एक दिन के अराउंड चल जाएगी फुल चार्ज करने के बाद। साथ में 23 वॉट का वायरलेस चार्जिंग एक्सपीरियंस करने को भी मिल जाएगा और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग भी कर पाओगे। बात करें इसके बैक कोटिंग की तो आपको एल्यूमिनियम फ्रेम और फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास विक्टस वन का सपोर्ट मिल जाएगा। ऊपर की ओर नॉइस कैंसिलिंग माइक्रोफोन देखने को मिलने वाला है और नीचे की ओर USB type C stereo speaker देखने के लिए मिल जाएगी और साइड में SIM card tray. IP rating की बात करूँ तो सिक्स एट की रेटिंग मिलती है। साथ में वेट की बात करूँ तो मोर देन 212 ग्राम के आसपास देखने के लिए मिल जाती है और ब्राइटनेस रेटिंग की बात करूँ तो 1500 निट्स तक की ब्राइटनेस रेटिंग देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही टच सैम्पलिंग रेट 1000 निट्स तक की मिलती है। अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में तो आपको 6.7 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएगी और साथ ही full H D plus Dolby vision और H D R ten plus के साथ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले एक्सपीरियंस करने का मौका जरूर मिलेगा। बात करें इसके प्रोसेसर की तो आपको google टेंसर जी टू का चिपसेट फीचर्ड मिलने वाला है जो 5 नैनोमीटर बेस्ड चिपसेट है। और वाईफाई कनेक्शन की बात करें तो वाईफाई 6 और 5 की कनेक्टिंग पावर देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही अनटुटु स्कोर 79,000 प्लस हो जाती है और तो और एंड्रॉइड 13 एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगी। बात करें इसके 5G बैंड की तो आपको सारे 5G बैंड देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड अब फाइनली बात करते हैं इसके सबसे मेन चीज कैमरा क्वालिटी के बारे में तो आपको प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल की वाइड एंगल कैमरा मिलती है। साथ ही सेकेंडरी कैमरा 48 मेगापिक्सल की टेलीफोटो कैमरा मिलती है और लास्ट कैमरा 12 मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिल जाती है और फ्रंट कैमरा 10.8 मेगापिक्सल की वाइड एंगल कैमरा मिलती है जिसमें ऑटो एचडीआर और पनोरमा फीचर एक साथ मिल जाती है। साथ ही इसके बैक कैमरा से आप 8K 4K resolution की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और तो और फ्रंट कैमरा से 4K resolution की वीडियो शूट कर पाओगे। बात करें इसके बेस वेरिएंट की तो आपको पांच बेस वेरिएंट देखने के लिए मिल जाएगी जिसमें रैम एट जीबी और ट्वेल्व जीबी के साथ इंटरनल स्टोरेज 128 जीबी से 512 जीबी तक की मिलती है। लेकिन आपको twelve GB RAM with 128 GB internal storage वाली ही वेरिएंट देखने को मिलेगी। अब फाइनली बात करते हैं इसके प्राइस रेट के बारे में तो आपको पचहत्तर हजार के अंडर इजीली देखने के लिए मिल जाएगी। एंड दोस्तों अगर आप मुझे पूछोगे कि ये सेलफोन मुझे कैसी लगी तो मुझे इसकी कैमरा क्वालिटी बस ठीक लगी, बाकी कुछ खास नहीं है। अगर आप मेरी मानो तो इस प्राइस रेट में आपको इससे अच्छे सेलफोन मिल जाएंगे, तो इस सेलफोन में अपना पैसा इन्वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है। एंड दोस्तों बात करते हैं Google Pixel 7 के बारे में तो काफी हद तक बस सेम है। फिर आपको एक मेजर लेवल के चेंजेस देखने के लिए मिल जाते हैं जैसे कि कैमरा, डिस्प्ले, वेट और अनटुटु स्कोर में। और तो और इसके मेन चीज बैटरी कैपेसिटी में। वेट की बात करूँ तो मोर देन 197 ग्राम के आसपास देखने के लिए मिल जाएगी। अनटुटु स्कोर 81,000 मिल जाती है, मतलब कि प्रो सीरीज से ज्यादा स्कोर एक्सपीरियंस हो जाएगी। 20 वॉट का वायर्ड और वायरलेस चार्जिंग देखने को मिल जाएगा और 4300 mAh की बैटरी कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। बात करें डिस्प्ले क्वालिटी की तो 6.3 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है with full HD plus Dolby vision और HDR10 plus के साथ 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा। ब्राइटनेस रेटिंग की बात करूँ तो 1400 नीट्स तक की ब्राइटनेस रेटिंग मिल जाती है। साथ में टच सैंपलिंग रेट 1000 नीट मिलती है। वाईफाई कनेक्शन की बात करूँ तो वाईफाई 6E तक की कनेक्टिंग पावर देखने को मिल जाएगी। बात करूँ इसके प्राइमरी कैमरा की तो 50 मेगापिक्सल की वाइड एंगल कैमरा मिलती है। साथ में सेकेंडरी कैमरा 12 मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिल जाती है। Pixel 7 series के बैक में बस दो कैमरा मिलती है, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग की क्वालिटी बिल्कुल प्रो सीरीज की तरह ही मिलती है। बेस वेरिएंट की बात करूँ तो eight to eight GB RAM मिल जाती है और इंटरनल स्टोरेज one twenty eight GB से टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। साथ ही UFS 3.1 भी मिल जाती है, जो गेम प्ले करने पर एक्सपीरियंस हो जाती है, जो गेम प्ले को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना देती है और दोनों में देखने को मिलेगी। इसके प्राइस रेट की बात करें तो पैंसठ हजार के अंडर इजीली देखने के लिए मिल जाएगी। एंड बाकी के सीरीज जैसे सेवन ए और सेवन ए प्रो ये भी सेम ऐसे ही है। तो दोस्तों वीडियो यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।